नमस्कार, स्वागत है आपका Pradesh Tak में। पक्ष विपक्ष के बीच आए दिन एक दूसरे पर हमला करने का सिलसिला जारी रहता है। अभी हाल ही में यूरोप यात्रा पर गए कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने बेल्जियम में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बीजेपी और केंद्र सरकार पर हमला बोला है और एक बार फिर विदेशी धरती से भारत में लोकतंत्र के खतरे में होने की बात कही है। राहुल गांधी ने बेल्जियम में कहा है कि मोदी सरकार आम लोगों की बात पर ध्यान नहीं दे रही है और केवल कुछ ही लोगों की बात सुनती है। राहुल ने भारत की मेजबानी में हो रही जी ट्वेंटी समिट के साथ चीन और तमाम मुद्दों पर अपने विचार रखे। चीन की बात पर राहुल गांधी ने कहा कि चीन का एक अलग दृष्टिकोण है, वो एक अलग दृष्टिकोण प्रस्तावित कर रहा है। चीन बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का विचार रख रहा है क्योंकि वो ग्लोबल प्रोडक्शन का सेंटर बन गया है, लेकिन हमारी ओर से मुझे कोई वैकल्पिक दृष्टिकोण समझ नहीं आता। चुनौती हमारे लिए है कि हम वैकल्पिक दृष्टिकोण कैसे दे सकते हैं जिसमें पॉलिटिकल और इको फ्रीडम रहे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान चीन के मुद्दे के अलावा राहुल गांधी ने रूस यूक्रेन युद्ध, अल्पसंख्यकों, जी ट्वेंटी और हाल ही में चल रहे इंडिया भारत के विवाद पर भी बात की। आइए जानते हैं इन पर सभी मुद्दों पर राहुल गांधी की क्या राय है। अगर बात दिल्ली में हो रही जी ट्वेंटी की करें तो जी ट्वेंटी समिट डिनर में मल्लिकार्जुन खड़गे को आमंत्रित नहीं करने पर राहुल ने कहा कि इसमें क्या कहा जा सकता है। उन्होंने विपक्ष के नेता को नहीं बुलाने का फैसला लिया है। यह यही भी बताता है कि भारत की 60% आबादी के नेता की अहमियत नहीं है। वहीं इंडिया भारत विवाद पर बात करें तो राहुल गांधी ने कहा कि मैं संविधान में इस शब्द से पूरी तरह खुश हूं। सरकार में एक डर है और यह सब ध्यान भटकाने की राजनीति है। राहुल ने आगे कहा कि हमने अपने गठबंधन का नाम इंडिया रखा है, लेकिन इसने प्रधानमंत्री मोदी को परेशान कर दिया है। आगे अल्पसंख्यकों पर बात करते हुए राहुल गांधी कहते हैं कि भारत में लगातार माहौल बिगाड़ने का काम हो रहा है। उन्होंने कहा कि देश में अल्पसंख्यकों पर हमला हो रहे हैं और सरकार कुछ नहीं कर रही है। मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए राहुल बोले कि सरकार अपने कुछ खास लोग जैसे अडानी के लिए काम कर रही है, उन्हें फायदा पहुंचा रही है। इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए Pradesh Tak के साथ। अगर आप हमारे ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो Pradesh Tak को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें।